इस साल के शुरुआत में ये तय किया था कि इस साल से और आगे आने वाले सालों में मैं भारत के सभी तीर्थ स्थानों में और भारत के सभी सीमावर्ती इलाकों में जाकर भगवानों के दर्शन करूंगा। ये हमारे भगवानों का जो की जो प्रार्थना है, जो इनका पैगाम है, जो इनका इनकी शिक्षा है, जो इतनी इतनी शिक्षा है इनके हर भगवान के हर मंदिर के पीछे, जो मुझे आज सुनने को मिला है, ये पंडित जी ने और बाकी पंडित जी ने बताया है, उससे ज्ञान इतना बढ़ा है। मैंने तय किया है कि मैं अब हर जगह जाऊंगा। मैं पहले बाकी मंदिरों में गया हूँ, आज यहाँ आकर मैं बहुत कृतार्थ महसूस कर रहा हूँ। इस मंदिर की जो ऊर्जा है वो मैंने बहुत कम देखी है और यहाँ पर जो भगवान से तो मैंने सबकी सुख शांति के लिए मांगा है, देश की प्रगति, आ, हाँ एक सौ बाईस क्या बता एक एक सौ बाईस किस्म के रिचुअल हैं और बताया कि यहाँ पर भगवान जो हैं वो मनुष्य की तरह जी, जीते हैं, ऐसा yes, yes, yes.
किस्म का रिचुअल सुन के मैं ताजुब हो गया। किस्म का रिचुअल। yes.
तो वो भी बहुत बड़ी बात है और इंतज़ाम भी बहुत अच्छा। मैं पहली बार आया हूँ, बहुत बहुत मैं बहुत कृतार्थ हूँ, जैसा कि मैंने कहा, बहुत मैं खुश हूँ और बहुत धन्य हूँ।
कैसा लग रहा है puri में?
और जो यहाँ पर इंतजामात भी हैं बहुत अच्छे हैं। यहाँ आके खुद ही खुद अपने आप हाथ उठ जाते हैं और बोलने का दिल करता है जय जगन्नाथ। जब जब बुलाएंगे आएंगे, क्या बात कर,
यहाँ का एटमॉस्फेयर कैसा लगा? यहाँ पर जो डेवलपमेंट का काम हुआ है वो?
बहुत अच्छा। वो तो मेरे को यहाँ से जब मैं कल एयरपोर्ट पे उतरा और यहाँ से जाजपुर गया तो रास्ते में भी मुझे बहुत ऐसा लगा कि संस्कृति के लिए।
पोस्टर में आप ग्लोव्स मतलब पहने हुए हैं।
मेरी दस तारीख को शिव शास्त्री बैलबोआ फिल्म रिलीज़ हो रही है, विदेश में इसकी शूटिंग हुई। उसमें वो पूछा उन्होंने कि मैंने ग्लव्स क्यों पहने हैं। वो एक ऐसे इंसान की कहानी है जो अपनी शक्ति अपने अंदर से ढूंढता है, अपने अंदर से कोशिश करता है। हर हमारे हर हर एक के अंदर एक हीरो है, चाहे वो आप हैं चाहे यहाँ हैं, उनके अंदर है। उस हीरो को ढूंढना बहुत ज़रूरी है। हीरो का मतलब वो फिल्मों में आता वैसा हीरो नहीं, अपनी होराइजन को, अपने जो आयाम है उनको ढूंढना बहुत ज़रूरी है। तो आप सबसे प्रार्थना है कि शिव शास्त्री बैलबोआ दस तारीख को ज़रूर देखिए। लेकिन मैं यहाँ फिल्म के लिए नहीं आया, यहाँ मैं आप सबके लिए, अपने लिए, परिवार के लोगों के लिए और अपने देश के लिए प्रार्थना करने आया हूँ। I think it's it speaks a lot about the government, the chief minister that he has. मैंने सुना वो खुद बहुत बड़े फ़ैन हैं। आज मेरा उम्मीद है उनसे मिलने की, मैं ज़रूर मिलना चाहूँगा उनसे। और बहुत डेवलपमेंट हुआ है और कला और संस्कृति का विकास बहुत यहाँ पर मैंने देखा है और मुझे इस बात की बहुत खुशी है। जय जगन्नाथ।